बहुत सारे लोग हैवल्स, क्रॉम्पटन, बजाज, रैकोल्ड, ए स्मिथ सिर्फ बड़े ब्रांड्स का नाम सुन करके बिना कुछ सोचे समझे ही कोई सा भी मॉडल खरीद लेते हैं और खरीदने के बाद अमेजन और फ्लिपकार्ट के ऊपर जा करके कमेंट करते हैं कि मेरा गीजर ऐसा है वैसा है, मेरे गीजर में इंडिकेटर ही नहीं दिया हुआ है, या फिर मेरा गीजर पंद्रह दिन में ही खराब हो गया, या ऐसा भी लोग कहते हैं कि मेरा गीजर एकदम लो क्वालिटी का है। और कुछ लोग वैसे भी हैं जिनके घर में हार्ड वाटर आता है, उसके बावजूद भी बिना कुछ रिसर्च किए हुए ही गीजर को खरीद लेते हैं। उसके बाद आपका गीजर खराब होना तो पक्का है, या तो हो सकता है उसका हीटिंग एलिमेंट रस्ट की वजह से खराब हो जाए या फिर उसका जो टैंक है टैंक रस्ट की वजह से खराब हो जाएगा। और देखिए दोस्त, टेक्नोलॉजी के नाम पर ब्रांड्स आपको बेवकूफ बनाने के लिए बैठे हैं। आपको टेक्नोलॉजी के नाम पर बोलेंगे टाइटेनियम टेक्नोलॉजी है, इनेमल टेक्नोलॉजी है, इनक्लोय टेक्नोलॉजी है, डायमंड टेक्नोलॉजी है, और ये सब सुन करके लगेगा अरे वाह क्या टेक्नोलॉजी दिया हमारे गीजर में। इसीलिए दोस्त आपको ब्रांड के बातों में बिल्कुल नहीं आना है और उनके जाल में फंसने से बचने के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि एक गीजर खरीदने से पहले किन किन टेक्नोलॉजी के ऊपर ध्यान देना चाहिए या फिर एक गीजर के अंदर क्या क्या होना चाहिए। इसीलिए दोस्त आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। काफी रिसर्च करने के बाद यह वीडियो आपके सामने लेकर के आ रहा हूँ। Best five geyser in India तो बताऊंगा ही, और मेरा वादा है दोस्त इस वीडियो के लास्ट लास्ट तक आपको इतना नॉलेज मिल जाएगा कि आप खुद से अपने लिए एक बेस्ट गीजर खरीदने में बिल्कुल सक्षम होंगे। बट हाँ दोस्त, वीडियो थोड़ी लंबी होगी लेकिन आपको इन्फॉर्मेशन पूरा भर भर के मिलेगा इस वीडियो में। तो आइए दोस्त क्विकली हम लोग देख लेते हैं कि एक गीजर को खरीदने से पहले किन किन बातों पर जरूर ध्यान देना चाहिए। सबसे पहले मैं दोस्तों स्टोरेज कैपेसिटी, तो आप अपने फैमिली के साइज के हिसाब से ये जरूर देख लीजिएगा कि आपको कितने स्टोरेज का गीजर चाहिए। स्क्रीन पर फैमिली साइज के हिसाब से मैंने स्टोरेज कैपेसिटी को लगा दिया है। अगर सेकेंड पॉइंट की बात करें दोस्तों तो है गीजर का टैंक मटेरियल। जनरली देखा जाए तो गीजर का जो टैंक है या तो स्टील का बनाया जाता है या फिर स्टील के एलोय का ही बनाया जाता है, क्योंकि स्टील में रस्ट और कोरोजन थोड़ा जल्दी नहीं लगता है।
अगर थर्ड पॉइंट की बात करें दोस्तों तो वह है इनर टैंक कोटिंग। जनरली देखा जाए तो आपका रस्ट और कोरोजन से बचाने के लिए जो टैंक होता है उसके इनर साइड में भी कोटिंग किया जाता है अलग अलग मटेरियल का यूज करके, जैसे कि विट्रस इनेमल कोटिंग हो गया जो कि पोर्सलिन और ग्लास का यूज करके बनाया जाता है। सेकेंड है टाइटेनियम इनेमल कोटिंग। आप टाइटेनियम का नाम सुनकर उस पर मत जाइएगा, ये बस हमें बेवकूफ बनाने के लिए अगड़म बगड़म नाम रख देते हैं कंपनी वाले। तो जनरली अगर देखा जाए तो इसमें आपका क्या बोलते हैं फेल्डस्पार, माइका और क्वार्ट्ज का यूज करके ही बनाया जाता है, जो कि एक तरह का बोल सकते हैं ग्लास ही है। थर्ड है दोस्तों blue diamond glass line coating. आप इसका नाम सुने ही होंगे, ये भी दोस्तों एक तरह का ग्लास ही है। आप इसके डायमंड नाम पर मत जाइएगा। ये अच्छी बात है कि अगर आपके घर में हार्ड वाटर आता है तो ये आपका ग्लास का जो कोटिंग है आपके टैंक को कोरोजन और रस्ट से बचाता है। और अगर आपके घर में ज्यादा हार्ड वाटर आता है तो आप टैंक को बचाने के लिए या फिर जो उसके अंदर हीटिंग एलिमेंट होता है उसको बचाने के लिए आप अलग से सॉफ्टनर का भी यूज कर सकते हैं। फोर्थ पॉइंट की बात करें दोस्तों तो वो है आपका हीटिंग एलिमेंट मटेरियल और उसका वाटेज। तो जनरली देखा जाए जो आपका हीटिंग एलिमेंट होता है जो कि पानी को गर्म करता है वो या तो कॉपर का यूज करके बनाया जाता है या फिर निकेल और आयरन का यूज करके बनाया जाता है या फिर निकेल और क्रोमियम का यूज करके बनाया जाता है। क्योंकि ये मटेरियल दोस्तों एक अच्छी क्वालिटी का मटेरियल तो है ही, उसके साथ साथ ये आपका रस्ट से भी बचता है और आपका कोरोजन से भी बचता है। और इसके वाटेज की बात करें दोस्तों तो जितना ज़्यादा वाट का आप गीजर लीजिएगा आपका जो वाटर है उतना जल्दी गर्म होगा। लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा, आपको उस हिसाब से इलेक्ट्रिसिटी का बिल भी आएगा। जनरली 2000 से लेकर के 5000 वाट तक का आपका गीजर आता है। तो आप मिनिमम कोशिश करिएगा कि 2000 वाट आपके गीजर में होना ही चाहिए, जो कि आपके वाटर को 10 से 15 मिनट में गर्म कर देगा। फिफ्थ पॉइंट की बात करें दोस्तों तो वह है एनोड रॉड। यह एक लंबा सा रॉड होता है दोस्तों, जो कि आपके गीजर में हमेशा डूबा हुआ रहता है। तो जनरली देखा जाए तो एक अल्यूमिनियम के ऊपर आपका मैग्नीशियम या फिर जिंक का कोटिंग किया हुआ रहता है, जो कि क्या होता है कि वाटर से खुद रिएक्ट करके आपके टैंक को और या फिर आप बोला जाए तो हीटिंग एलिमेंट को रस्ट से बचाता है। तो अगर आपके घर में हार्ड वाटर आता है तो यह टेक्नोलॉजी भी आपके गीजर के अंदर होना बहुत जरूरी है। अगले पॉइंट की बात करें दोस्तों तो वह है आपका horizontal geyser versus vertical geyser. तो देखिए, अगर आपका बाथरूम का साइज सफिशिएंट है या फिर आपका सीलिंग जो है एक सफिशिएंट हाइट पर है तो आप वहाँ पे वर्टिकल गीजर यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका बाथरूम छोटा है या फिर उसका सीलिंग का हाइट भी थोड़ा सा नीचा है तो आप वैसे सिचुएशन में आप हॉरिजेंटल गीजर ही यूज करिएगा। बट इस बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों कि जो हॉरिजेंटल गीजर होता है वो आपका एनर्जी एफिशिएंट नहीं होता है, वो एनर्जी का कंजप्शन ज़्यादा करता है। और वर्टिकल गीजर यही देखा जाए तो आपकी एनर्जी एफिशिएंट होता है। तो अगर देखा जाए तो जो वर्टिकल गीजर होता है वो आपका इलेक्ट्रिसिटी का कम कंजप्शन करता है। और सेकेंड पॉइंट है दोस्तों सेफ्टी वाल्व। अगर आपके गीजर के अंदर प्रेशर ज़्यादा बढ़ जाता है तो ये जो दो वाल्व दिए रहते हैं वो दोनों वाल्व खुल जाते हैं। और थर्ड पॉइंट की बात करें दोस्तों तो वह है आपका टेम्परेचर इंडिकेटर। तो आप कोशिश करिएगा वैसे ही गीजर लेने का जिसमें कि आपका टेम्परेचर इंडिकेटर दिया रहा है। तो आप इसे चेक कर सकते हैं कि आपका वाटर जो है कितना हीट हुआ है, कितना नहीं हीट हुआ है। और वैसे मैंने कोशिश किया है दोस्तों कि इस वीडियो में मैं वैसे गीजर को ही इंक्लूड करूँ जिसमें कि आपका टेम्परेचर इंडिकेटर दिया रहा है। अगले पॉइंट की बात करें दोस्तों तो वह है गीजर का प्रेशर रेटिंग। अगर आप टॉप फ्लोर या फिर हाई राइज बिल्डिंग में रहते हैं तो वहाँ पे वाटर का प्रेशर ज़्यादा रहता है और उस सिचुएशन में अगर आप बिना प्रेशर रेटिंग देखे हुए गीजर ले लेते हैं तो हो सकता है आपका जो गीजर का पाइप है या फिर उसका टैंक फट भी सकता है। तो इसीलिए आप कोशिश करिएगा कि आपके गीजर का जो प्रेशर रेटिंग है वो मिनिमम एट होना चाहिए। अगर आप तीस फ्लोर के आसपास भी रहते हैं तो उतना प्रेशर यह गीजर आराम से झेल जाएगा। लास्ट पॉइंट है दोस्तों गीजर का वारंटी। तो जनरली अगर देखा जाए तो आपका गीजर के ऊपर कॉम्प्रिहेंसिव दो साल का वारंटी मिलता है और हीटिंग एलिमेंट के ऊपर देखा जाए तो वो भी आपका दो से चार साल तक का वारंटी मिलता है और टैंक के ऊपर लगभग पाँच से दस साल का वारंटी मिलता है। तो देखा जाए तो जो टैंक है आपका लॉन्ग लास्टिंग चल जाता है आराम से, उसमें कोई दिक्कत नहीं आता है। लेकिन जो आपका हीटिंग एलिमेंट है वो आपका जल्दी खराब होने का चांसेस रहता है। तो आप कोशिश करिएगा कि हीटिंग एलिमेंट पर ज़्यादा से ज़्यादा वारंटी मिले। लेकिन एक बात का ध्यान जरूर रखिएगा, ज़्यादा वारंटी होना भी मैटर नहीं करता, कौन से ब्रांड का गीजर ले रहे हैं ये डिपेंड करता है दोस्तों, क्योंकि कुछ ब्रांड जो है उनका आफ्टर सेल सर्विस बिल्कुल अच्छा नहीं है। और इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन ब्रांड का आपको गीजर बिल्कुल भी नहीं लेना है। अगर आप लेते हैं फिर दोस्तों वही आपका है, आफ्टर सेल सर्विस में उसका दिक्कत आएगा। तो आइए दोस्त टॉप फाइव बेस्ट गीजर के बारे में बात करते हैं। यह लिस्ट तैयार करने से पहले दोस्तों मैंने डिफरेंट ब्रांड के डिफरेंट मॉडल्स को कंपेयर किया है, उनको एनालाइज किया और काफ़ी रिसर्च करने के बाद ही यह वीडियो आपके सामने लेकर के आ रहा हूँ। तो यह वीडियो बनाने में दोस्तों मुझे लगभग दस पंद्रह दिन का समय लग गया। तो दोस्त आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। इससे मुझे पैसे तो नहीं मिलते, लेकिन इससे और अच्छा वीडियो बनाने का मोटिवेशन जरूर मिलता है। जो पांचवें नंबर पर मैंने गीजर रखा है दोस्तों, वो बजाज की तरफ से आता है।
इसके वाटेज की बात करें तो यह 2000 वाट के साथ आता है। 10 टू 25 लीटर कैपेसिटी के साथ यह गीजर आता है। इसमें आपको बी का फोर स्टार रेटिंग मिलता है। और अगर इसके टैंक मटेरियल की बात करें तो यह हाई ग्रेड स्टील का बना हुआ है। टैंक की इनर कोटिंग के बारे में बात करें दोस्तों तो इसमें आपको टाइटेनियम आर्मर ग्लास लाइन का कोटिंग मिलता है, जो कि अच्छी बात है। यह टेक्नोलॉजी आपके टैंक को रस्ट और कोरोजन से बचाएगा। इसमें आपको कॉपर का हीटिंग एलिमेंट मिलता है और एक अच्छी बात है, इसमें आपको मैग्नीशियम रॉड मिलेगा, जो कि खुद हार्ड वाटर से लड़ करके आपके टैंक और हीटिंग एलिमेंट दोनों को बचाएगा। और अच्छी बात है, यह गीजर एट बार प्रेशर के साथ आता है, तो अगर आप हाई राइज बिल्डिंग में भी रहते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सेफ्टी के सारे फीचर्स इस गीजर के साथ आ जाते हैं। इसमें आपको टेम्परेचर इंडिकेटर नहीं मिलता है, जबकि इसके पुराने वाले मॉडल में आपको टेम्परेचर इंडिकेटर मिल जाता था। अब पता नहीं बजाज ने ऐसा क्यों किया। इस गीजर में आपको स्वर्ल फ्लो टेक्नोलॉजी मिलता है, यानी यह गीजर हॉट वाटर के अंदर कोल्ड वाटर को धीरे धीरे मिक्स करता है, जिससे कि आपका पानी तुरंत ठंडा नहीं होता है और इस तरह से आपका एनर्जी भी सेव होता है और बिजली का कंजप्शन भी कम होता है। इसमें आपको ना ही फ्री इंस्टॉलेशन मिलता है और ना ही आपको पाइप वगैरह मिलेगा। इस बात का आप जरूर ध्यान रखिएगा। वारंटी की बात करें दोस्तों, वन ईयर का प्रोडक्ट के ऊपर वारंटी मिल जाएगा, हीटिंग एलिमेंट के ऊपर टू ईयर का वारंटी मिल जाएगा और टैंक के ऊपर फाइव ईयर का वारंटी मिल जाएगा। इसके प्राइस की बात करें दोस्तों तो इसका फिफ्टीन लीटर वाला मॉडल लगभग सिक्स थाउजेंड के आसपास में मिलता है।
तो आइए दोस्तों, अब बजाज गीजर के कॉन के बारे में बात करते हैं। तो इसमें आपको ना ही कोई फ्री इंस्टॉलेशन मिलता है, ना ही आपको कोई फ्री पाइप मिलेगा। अगर दूसरे कॉन की बात करें दोस्तों तो इसमें आपको कोई भी टेम्परेचर इंडिकेटर नहीं मिलता है। तो इस गीजर को खरीदने से पहले इस बात का जरूर ध्यान दीजिएगा। तो अगर चौथे नंबर के गीजर के बारे में बात करें दोस्तों तो यह गीजर आपका रेकोल्ड के तरफ से आता है।
यह गीजर 2000 वाट के साथ आता है और यह गीजर भी दोस्तों 10 टू 25 लीटर कैपेसिटी में आता है। यह फोर स्टार रेटिंग वाला गीजर है। टैंक मटेरियल की बात करें दोस्तों तो इसमें भी आपको स्टील टैंक मिलता है। अगर इसके इनर कोटिंग की बात करें दोस्तों तो इसके ऊपर टाइटेनियम इनेमल का कोटिंग किया हुआ है, जो कि आपके टैंक को रस्ट और कोरोजन से बचाता है। इसके हीटिंग एलिमेंट के मटेरियल के बारे में दोस्तों कंफर्म नहीं है। मुझे लगता है या तो ये कॉपर का बना होगा या फिर आयरन और निकेल का एलॉय हो सकता है। यह गीजर भी दोस्तों एट बार प्रेशर के साथ आता है और इसमें इन्होंने सोल फ्लो टेक्नोलॉजी के नाम पर फ्लेक्सी मिक्स का नाम रखा है, जो कि वही है हॉट वाटर में कोल्ड वाटर स्लो मिक्स करता है, जिससे कि इलेक्ट्रिसिटी का थोड़ा सा सेविंग होता है। सेफ्टी फीचर्स में अगर देखा जाए दोस्तों तो सारा फीचर्स मिल जाता है, लेकिन इस बात का ध्यान दीजिएगा इसमें आपको टेम्परेचर इंडिकेटर नहीं मिलता है। अगर इसके इंस्टॉलेशन की बात करें तो आपको इंस्टॉलेशन फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा और इसके एक्सेसरीज भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे। लेकिन अगर आप रूरल एरिया में है तो हो सकता है आपको कुछ पैसा पेमेंट करना पड़े। इसके वारंटी की बात करें तो इसमें आपको two year on product, three year on heating element और सेवन ईयर ऑन टैंक ऊपर वारंटी मिल जाता है। इसके प्राइस की बात करें दोस्तों तो इसका फिफ्टीन लीटर वाला मॉडल लगभग नाइन थाउजेंड के आसपास में आता है।
अगर इस गीजर के कॉन के बात करें दोस्तों तो रेकोल्ड आपका फॉरेन ब्रांड है और इंडिया में इसका आफ्टर सेल सर्विस बढ़िया नहीं है, तो इस बात का आप जरूर ध्यान दीजिएगा। और हो सकता है अगर आप नया नया गीजर खरीदें तो आपको इंस्टॉलेशन में थोड़ा सा समय लग सकता है। अगर इसके प्रोज की बात करें दोस्तों तो रायकोल्ड का आप कोई सा भी मॉडल उठा लीजिए, इनका इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन बहुत ही कम होता है, क्योंकि इनका टेक्नोलॉजी एडवांस होता है दोस्तों, और इस चीज़ के लिए इनको बी के तरफ से अवार्ड भी मिल गया है लेस एनर्जी कंजप्शन का। तो आइए अब तीसरे नंबर के गीजर के बारे में बात करते हैं। यह दोस्तों आपका एओ स्मिथ के तरफ से आता है। हो सकता है आप में से कुछ लोग नाराज हो जाएं कि एओ स्मिथ को मैंने तीसरे नंबर पर क्यों रखा है, लेकिन आप पूरा वीडियो देख लीजिए दोस्तों, आपको पता चल जाएगा कि मैंने इसको तीसरे नंबर पर क्यों रखा है। तो चलिए आइए इसके वाटेज के बारे में बात करते हैं। यह गीजर भी दोस्तों 2000 वाट के साथ आता है। इसके कैपेसिटी की बात करें तो 15 से लेकर के 25 लीटर कैपेसिटी के साथ आता है। अच्छी बात है, यह 5 स्टार रेटिंग वाला गीजर है। अगर इसके टैंक मटेरियल की बात करें दोस्तों तो यह भी आपका हाई क्वालिटी का स्टील मटेरियल का बना हुआ है और इसके इनर साइड में ब्लू डायमंड ग्लास लाइन का यूज करके कोटिंग किया हुआ है, जो कि वही है रस्ट और कोरोजन से आपके टैंक को बचाएगा। हीटिंग एलिमेंट के ऊपर भी दोस्तों ग्लास लाइन का कोटिंग किया हुआ है, जो कि आपके हीटिंग एलिमेंट का लाइफ को और बढ़ाता है और इसे रस्ट और कोरोजन से बचाएगा। इस गीजर के अंदर भी दोस्तों आपका एनोड रॉड मिल जाता है, जो कि हार्ड वाटर से खुद लड़ करके आपके गीजर को प्रोटेक्ट करेगा। अगर इसके इंस्टॉलेशन की बात करें दोस्तों तो इसमें आपको जो इंस्टॉलेशन है सिर्फ मेट्रो सिटीज में ही आपको फ्री इंस्टॉलेशन मिलता है, लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा आप कहीं भी हो आपको एक्सेसरीज का अलग से 400 से लेकर के 500 रुपए पेमेंट करना ही पड़ेगा। इसके वारंटी की बात करें दोस्तों तो 2 ईयर का कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी मिलता है और इसके हीटिंग एलिमेंट के ऊपर भी 2 ईयर का वारंटी मिलता है और इसके टैंक के ऊपर बात करें तो वही 7 ईयर का टैंक के ऊपर वारंटी मिलता है। इसके प्राइस की बात करें दोस्तों तो 15 लीटर वाला मॉडल लगभग 10,000 के आसपास में मिलता है। तो आइए दोस्तों अब एओ स्मिथ गीजर के कॉन के बारे में बात करते हैं। अगर पहले नंबर के कॉन की बात करें तो इसमें आपको कोई भी टेम्परेचर इंडिकेटर नहीं मिलता है, जबकि इसी प्राइस रेंज में आपको दूसरे ब्रांड्स ये इंडिकेटर प्रोवाइड कर देते हैं। अगर दूसरे कॉन की बात करें दोस्तों तो मुझे लगता है एओ स्मिथ का इंडिया के अंदर थोड़ा सा भाव बढ़ गया। यही गीजर आपको लगभग 2 साल पहले 7 से 8 हजार रुपए में मिलता था, लेकिन अब इसका प्राइस देखिए 11-12 हजार रुपए हो गए हैं। यही नहीं, अगर इसके अगले कॉन की बात करें दोस्तों तो इसमें आपको सिर्फ फ्री इंस्टॉलेशन मिलता है, यानी आपको पाइप के लिए पैसा देना पड़ेगा, वो भी अगर आप मेट्रो सिटी में है तो। और अगर आप रूरल एरिया से हैं तो फिर आपको इंस्टॉलेशन का भी चार्ज देना पड़ेगा और पाइप का भी चार्ज देना पड़ेगा, यानी किसी भी सेंस में आपको पाइप के लिए चार्ज देना ही पड़ेगा 4 से 500 रुपए तक। तो आइए दोस्त अब दूसरे नंबर के गीजर के बारे में बात करते हैं। यह गीजर हैवल ब्रांड की तरफ से आता है और इसके वाटेज रेटिंग की बात करें तो यह गीजर भी दोस्तों 2000 वाट के साथ आता है और यह 10 टू 25 लीटर कैपेसिटी में मिल जाएगा आपको। यह गीजर आपका 4 स्टार रेटेड गीजर है। इसमें भी दोस्तों आपको सुपीरियर ग्रेड का स्टील वाला टैंक मिल जाएगा। टैंक इनर साइड में दोस्तों फेरो ग्लास का यूज करके कोटिंग किया हुआ है, जो कि आपका रस्ट और कोरोजन से बचाएगा टैंक को। हीटिंग एलिमेंट की बात करें दोस्तों तो इसमें आपको Incoloy glass coated heating element मिल जाता है। यह हीटिंग एलिमेंट दोस्तों आयरन और निकेल का अलॉय है, जिसमें कि आपका जल्दी कोरोजन और रस्ट नहीं लगता है। इसमें भी दोस्तों आपका एनोड रॉड मिल जाता है, जो कि अच्छी बात है। यह गीजर भी आपका 8 बार प्रेशर के साथ आता है। सेफ्टी फीचर्स की बात करें दोस्तों तो इसमें सारे सेफ्टी फीचर्स मिल जाते हैं और उसके अलावा अलग से आपको टेम्परेचर इंडिकेटर भी मिल जाता है, जो कि अच्छी बात है। इंस्टॉलेशन की बात करें दोस्तों इसमें आपको सारे इंस्टॉलेशन और पाइप वगैरह आपको फ्री में मिल जाएंगे। इसके वारंटी की बात करें दोस्तों तो 2 ईयर ऑन प्रोडक्ट के ऊपर मिलेगा, 4 ईयर ऑन हीटिंग एलिमेंट के ऊपर मिलेगा और 7 ईयर ऑन टैंक के ऊपर मिलेगा, जो कि अच्छी बात है। वही इसके प्राइस की बात करें दोस्तों तो इसका प्राइस लगभग 8000 के आसपास रहता है। अगर हैवल्स की इस गीजर के कॉन के बारे में बात करें दोस्तों, मुझे वैसा कोई मेजर कॉन तो नहीं दिखा, लेकिन हाँ आप ये बोल सकते हैं यह 4 स्टार रेटेड एनर्जी वाला गीजर है, तो इसका एनर्जी का कंजप्शन थोड़ा थोड़ा सा ज़्यादा होगा। वहीं अगर इसके प्रोज की बात करें दोस्तों तो इसमें आपको फ्री इंस्टॉलेशन और पाइप भी मिल जाता है और उसके अलावा आपको टेम्परेचर इंडिकेटर भी मिल जाता है और इसका प्राइस भी डिसेंट है। तो यह गीजर आपके लिए एक बेस्ट चॉइस हो सकता है। तो आइए अब हम पहले नंबर के गीजर के बारे में बात करते हैं। तो यह गीजर आपका वी गार्ड की तरफ से आता है। इसके वाटेज रेटिंग की बात करें तो यह गीजर भी आपका 2000 वाट के साथ आता है। इसके कैपेसिटी की बात करें तो यह 15 टू 25 लीटर कैपेसिटी के साथ आता है। यह 5 स्टार रेटिंग वाला गीजर है। इसमें भी आपको स्टील का टैंक दिया गया है। इसके टैंक के इनर कोटिंग के बारे में बात करें दोस्तों तो इसमें आपका एडवांस विट्रस इनेबल कोटिंग मिल जाता है, जो कि वही एक प्रकार का ग्लासी है जो कि आपके टैंक को कोरोजन से बचाएगा। हीटिंग एलिमेंट की बात करें दोस्तों तो इसमें आपका इनक्लॉयड टेक्नोलॉजी वाला हीटिंग एलिमेंट मिल जाता है। एक्स्ट्रा थिक मैग्नीशियम रॉड मिलता है जो कि आपके टैंक और हीटिंग एलिमेंट को हार्ड वाटर से प्रोटेक्ट करेगा। यह गीजर भी दोस्तों 8 बार प्रेशर रेटिंग के साथ आता है। सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो इसमें जनरली सभी सेफ्टी फीचर्स मिल जाता है और अच्छी बात है इसमें आपको डिजिटल डिस्प्ले वाला टेम्परेचर इंडिकेटर मिल जाता है। इसके इंस्टॉलेशन की बात करें दोस्तों तो इसमें भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट इंस्टॉलेशन मिल जाता है और उसके अलावा आपको इनलेट और आउटलेट पाइप जो है वो भी आपको फ्री में मिल जाएगा। इसके वारंटी की बात करें दोस्तों तो 2 year on product, 3 year on heating element और 5 ईयर ऑन टैंक ऊपर मिल जाता है। इसके प्राइस की बात करें दोस्तों तो जो 15 लीटर वाला मॉडल है लगभग 9500 के आसपास मिलता है, जो कि डिजिटल डिस्प्ले वाला है। और अगर आप विदाउट डिजिटल डिस्प्ले वाला लेंगे तो लगभग वही 8500 के आसपास में आएगा।
अगर वी गार्ड गीजर के कॉन के बारे में बात करें दोस्तों तो वैसे मुझे कोई बड़ा कॉन तो नहीं दिखा, लेकिन हाँ इसके अगर प्रोज की बात करें तो वही आपको यहाँ पे फ्री इंस्टॉलेशन, फ्री पाइप भी मिलता है। उसके अलावा आपको डिजिटल इंडिकेटर मिलता है। तो अगर बात करें दोस्तों तो यह गीजर भी आपके लिए एक बेस्ट चॉइस हो सकता है। तो ये थे दोस्तों हमारे top 5 best geyser in India. तो मुझे उम्मीद है आपको क्लियर हो गया होगा कि आपको कौन सा गीजर लेना है अपने लिए। मैंने सबका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो आप अपने पसंद के हिसाब से कोई सा भी गीजर सेलेक्ट कर सकते हैं। हाँ, अगर आप मेरे से पूछेंगे कि आपको कौन सा गीजर लेना चाहिए तो देखिए, अगर आप अर्बन या फिर सिटी एरिया में रहते हैं तो आप पांचों गीजर में से कोई सा भी गीजर ले सकते हैं। और वही अगर आप रूरल एरिया में रहते हैं या फिर गांव वाले एरिया में रहते हैं तो आप बजाज या तो बजाज का लीजिए या फिर वी गार्ड का या फिर हैवल्स का लीजिए, क्योंकि इनका सर्विस जो है ऑल ओवर इंडिया में आपको मिल जाएगा। लेकिन अगर आप रूरल एरिया में रहते हैं तो आप रेकोल्ड और एओ स्मिथ का गीजर मत लीजिएगा, क्योंकि इसका आफ्टर सेल सर्विस जो है ऑल ओवर इंडिया में आपको नहीं मिलेगा। तो ठीक है दोस्त, अब मैं चलता हूँ। उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और आपको एक बेस्ट गीजर खरीदने में यह वीडियो आपको हेल्प भी किया होगा। तो दोस्त अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना और अपनों का। बाय।